So welcome back to our YouTube channel Designdotd and I'm very excited for this card because this is one of the best card I have created. So ये सारे पिनिंटरेस्ट से आपको एलिमेंट मिल जाएंगे और सेम तरीके से आपको इनका बैकग्राउंड रिमूव करना है। अगर आपको नहीं पता कि बैकग्राउंड कैसे रिमूव करते हैं तो हमारा हमने लेटेस्ट में एक वीडियो क्रिएट करा था, उसमें हमने फ़ोटोशॉप में सिखाया हुआ है, वो वाले का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप देख लेना। सो, ये सारे एलिमेंट लेके सबसे पहले आपको कैनवा ऐप ओपन करना है। कर्टन्स को और जो नीचे का बैकग्राउंड है उसको पहले प्लेस कर लेते हैं ताकि पता चले कौन सा कलर जो है ऊपर मतलब टॉप में स्प्रेड होने वाला है, कौन सा बॉटम में स्प्रेड होने वाला है। तो I am using these two curtains in Canva app. So मैंने ये सारे एलिमेंट अपलोड कर लिए थे पिनिंटरेस्ट से बैकग्राउंड रिमूव करने के बाद। सो देन इसके बाद हमें कुछ ये पिलर्स टाइप के चाहिए होंगे ताकि हम इसके ऊपर फ्लावर्स को जो है वो पुट कर पाएँ, फ्लावर्स को एक लाइन में लगा पाएँ। सो, दोनों साइड हमने ये पिलर्स को यूज़ कर लिया है। अब हमें ये अम्ब्रेला चाहिए, तो इन अम्ब्रेला का बैकग्राउंड रिमूव करके मैंने इनकी थोड़ी सी क्वालिटी इंक्रीज़ कर दी थी। सो, इनको अभी तो जस्ट रैंडमली कहीं पे भी प्लेस कर लो जैसा भी आपको चाहिए। टॉप में अगर आपको लेयर्स में चाहिए कि एक ऊपर एक नीचे, उस तरह प्लेस कर लो। मैं अभी कर रही हूँ इसको। एंड में जब कैरेक्टर्स मतलब ब्राइड एंड ग्रूम प्लेस हो जाएंगे उसके बाद इनका साइज़ इंक्रीज डिक्रीज़ करेंगे। एक्चुअली जो टॉप में जितने भी एलिमेंट्स हैं वो कितने बड़े साइज़ में रहेंगे, कितना उनका साइज़ कम होगा, ये डिपेंड करता है कि टेक्स्ट कैसा लग रहा है। अगर टेक्स्ट के लिए जगह कम है तो उनको हम कम कर देंगे, अगर टेक्स्ट के लिए जगह सही है, प्रॉपर है, तो जैसे हैं वैसे ही रहने देते हैं। और ये वाली लाइट्स को अब हम कर्टन पे प्लेस करेंगे। सो इसको आपको सेंड टू बैक करना है। बैकवर्ड में आप प्रेस करते रहोगे तो ये बैक में कर्टन के ऊपर प्लेस हो जाएंगे और पिलर को थोड़ा और ऊपर तक ले जाएंगे ताकि वो जो आपको दिख रहा है एक एरिया या ओपन वो क्लोज हो जाए। तो आप पिलर पूरी तरह से फिट हो गए, पिलर को हमें चेंज नहीं करना। अब इस लाइट की जो कॉपीज़ हैं वो बना लेनी है आपको दो तीन। हाँ, तो ये वाली लाइट की आपको you have to create two three copies और हर बार कर्टन में दो दो प्लेस करनी है। Every curtain has to be two lights, I mean to say कि हर कर्टन में दो लाइट्स होनी चाहिए।
तो ये वाले हमने प्लेस अम्ब्रेला इसमें कर दिया है। इसके बाद हमें इसमें एक टेबल को प्लेस करना है। तो ये मेरे पास टेबल है। बेसिकली इस टेबल के ऊपर आपको वो सारे एलिमेंट सारे एलिमेंट को प्लेस करना है जो भी लाइक वेडिंग में जो भी चीज़ें बहुत प्योर मानी जाती है, गुड लक माना जाता है, लाइक कलश, सिंदूर, लाइक फ्लावर्स हो सकते हैं, थाली हो सकती है पूजा की, तो जो भी ऑस्पिशियस चीज़ें होती हैं वो सारी आप इस पर प्लेस कर दो। और ये जो फ्लावर्स हैं इनको पहले हम सेट कर लेते हैं, उसके बाद वो एलिमेंट को हम वहाँ पे प्लेस करेंगे। सो इस तरह का हमने पूरा एक टाइप में फ्लावर्स लगा लिए। अब इनको सबको ग्रुप करके इनकी कॉपी क्रिएट करके हम दूसरे वाले पिलर पे अप्लाई करेंगे। और नीचे की साइड थोड़ा सा प्लेस बचा हुआ है तो वहाँ पे हम थोड़े से फ्लावर्स और लगाएंगे, एग्जैक्टली लाइक दिस। अब इस पे हम एक कलश को प्लेस करते हैं। कलश को मैं लेफ़्ट और राइट दोनों साइड रखूँगी और सिंदूर को मिडिल में रखूँगी। अब ये कुछ म्यूज़िक रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट वगैरह है, उनको हम नीचे बॉटम में प्लेस कर रहे हैं क्योंकि ये वेडिंग में यूज़ करे जाते हैं, इस वजह से। ये थोड़े से ऑकवर्ड तो लग रहे हैं, इनके ऊपर कुछ प्लेस करना पड़ेगा म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट पे ताकि वो थोड़ा सा कार्ड के साथ मिल जाएं। अब हम अपनी ब्राइड को इस साइड रखेंगे और थोड़ा सा गैप मेंटेन करके now we will place the groom. एक बार मैच कर लेना कि दोनों की हाइट सेम हो। देन हम लाइट्स को बॉटम में प्लेस कर रहे हैं, पर फ्लावर्स की वजह से वो लाइट्स इतना अच्छा शो नहीं हो रहा, तो हम बैकग्राउंड को थोड़ा सा कट कर रहे हैं, क्रॉप कर रहे हैं और अब हम प्लेस करेंगे लाइट्स को। हाँ, अब अच्छा लगेगा। दो लाइट्स, इसकी एक और कॉपी क्रिएट कर लेनी है, तो इसको थोड़ा डिक्रीज़ करना है, इसका साइज़ काफ़ी बड़ा हो गया है, सो इसको डिक्रीज़ कर लेते हैं एलिमेंट का। देन इसके दूसरे में कॉपी क्रिएट करके प्लेस कर देते हैं, एग्जैक्टली लाइक दिस। अब हमें एक कर्टन की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि बैकग्राउंड में काफ़ी स्पेस, नेगेटिव स्पेस था, मतलब स्पेस काफ़ी ज़्यादा लग रहा था, तो उस वजह से मैं ये वाले कर्टन प्लेस कर रही हूँ ताकि जो कार्ड है उसमें एक वॉल्यूम और एक डेप्थ क्रिएट हो जाए। हाँ, now it is looking very nice. After this I want to place this element but वो उतना जा नहीं रहा था, इस वजह से मैंने उसे हटा दिया। अब हम ये टेक्स्ट लेंगे जो हमने पहले ही बना के रखा हुआ है। रीज़न इज़ वेरी सिंपल कि अगर टेक्स्ट को कार्ड में एडिट करोगे ना तो पूरा कार्ड ख़राब हो जाएगा। वर्ड्स अगर इधर उधर कहीं रह गए तो आपको जब क्लाइंट को दोगे तो वो आपको खुद समझ नहीं आएगा कि कहाँ से रह गए वर्ड्स। बेसिकली ये होता है कि जब ग्राफिक डिज़ाइनर एक चीज़ पे बहुत टाइम तक काम करता है तो एंड में आते हुए इतना क्लियरिटी नहीं रहती कि हम हर एक चीज़ पे ध्यान दें। तो स्टार्टिंग में अगर हर चीज़ को अलग कर कर के रखोगे तो क्लियरिटी रहेगी और प्रॉब्लम कम होगी। तो आई थिंक ये सारे एलिमेंट प्लेस कर दिए हैं, पर टॉप में थोड़ा सा स्पेस को हम एडजस्ट कर रहे हैं, फ्लावर्स लगा देंगे। और जो अम्ब्रेला है इसका साइज़ आई थिंक मुझे डिक्रीज़, थोड़ा सा साइज़ डिक्रीज़ करना चाहिए अम्ब्रेला का, क्योंकि अम्ब्रेला बहुत ज़्यादा हाईलाइट हो रही है। स्पेशली ब्राइड एंड ग्रूम से ज़्यादा अम्ब्रेला पे ध्यान जा रहा था, उस वजह से इसका डिक्रीज़ कर देंगे। और नीचे जो म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट है उस पर एक छोटा छोटे से अम्ब्रेला जो है वो प्लेस कर देंगे, so it will look more cuter type. So अब ये सारी एडजस्टमेंट कर ले रहे हैं हम इसमें। सो फाइनली हमारा कार्ड तो पूरा रेडी हो गया, थोड़े बहुत चेंजेस के साथ, अलाइनमेंट सही करने के बाद। और हमने टेक्स्ट के कलर चेंज करे according to bride and groom dress. So अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। So we will see you in the next video and thank you so much for your time.